नमस्कार, Lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। यूपी में Election आने वाले हैं और बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा है कि क्या कवरेज के लिए उन्हें कोई पास की आवश्यकता है। Election की जो कवरेज है, जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, जब हमने बताया था चुनाव आयोग के बारे में और आचार संहिता के बारे में, उसमें बताया था कि जब से आचार संहिता लागू हो जाती है उसके बाद जो है कवरेज के लिए कुछ नियम कानून हो जाते हैं। ठीक ऐसे ही पत्रकारिता के लिए भी कुछ नियम होते हैं। जैसे अगर मान लीजिए उन्हें पोलिंग के लिए कवरेज करना है, पोलिंग मतलब जिस दिन मतदान हो रहा है, जिस दिन वोट पड़ रहे होते हैं, उस दिन उन्हें बूथ के पास जाकर अगर कवरेज करना होता है तो उसके लिए पास जारी किए जाते हैं। जिस reporter के पास भी वो पास होते हैं वही वहाँ पर कवरेज कर सकते हैं। जिनके पास अनुमति नहीं होती वो बाहर ही कवरेज कर सकते हैं, लोगों की ओपिनियन ले सकते हैं। दूसरा होता है जिस दिन मतगणना हो रही होती है, मतगणना की कवरेज के लिए भी स्पेशल पास इशू होते हैं। इन पास को लेने के लिए आपको क्या करना होता है, ये सूचना विभाग जारी करता है। तो आप जिस भी ज़िले में रहते हैं तो आप वहां पर जाके अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करते हैं। जैसे आपके कार्यालय यानी कि आपके जिस मीडिया संस्थान में आप काम कर रहे हैं वो वहां से अथॉरिटी लेटर पर लिख कर देता है कि ये हमारे reporter हैं और ये हमारे कैमरा पर्सन है, ये पोलिंग को कवर करेंगे या फिर ये मतगणना को कवर करेंगे। उसके बाद में वहाँ से सूचना विभाग जो होता है वो पास इशू कर देता है, जिसके द्वारा पत्रकार आसानी से इसको कवरेज कर सकते हैं। तो अगर आपको भी Election की कवरेज करनी है और चाहते हैं कि उसमें आपको कोई दिक्कत ना आए तो आप पहले से ही ये पासेस बनवा कर रखिएगा। इसके लिए जो हमारे लीड इंडिया के फ्रेंचाइजी हैं, यदि उन्हें आवश्यकता हो तो हम भी यहाँ से अथॉरिटी लेटर जारी करेंगे। वो अपने अथॉरिटी लेटर वहाँ पर जमा करेंगे डीपीआरओ में और उसके बाद उन्हें पास इशू हो जाएंगे। बाकी जो लीड इंडिया से जुड़े हुए लोग नहीं हैं वो वहाँ पर जाकर डीपीआरओ में पता करें कि उसके क्या नियम कायदे हैं और वो फिर अपने लिए आवेदन कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Subscribe भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।